Good morning everyone. Students, आइए इस वीडियो लेक्चर में आज हम डिस्कस करते हैं कैसे हम कोई एरे डिक्लेयर करेंगे, उसके बाद उसमें एन डेटा को कैसे स्टोर करते हैं और उसके बाद कैसे उनका हम समेशन निकालते हैं। तो यहाँ पर स्टूडेंट हम एज्यूम कर ले रहे हैं एन मीन्स कितना, ten elements. Reading n data into one dimensional array through keyboard and print their sum. Okay students, तो जैसा कि हेडर फाइल का यूज करते हैं, hash include standard I O dot H. Okay, hash define. बच्चों यहाँ पर हम एक मैक्रो बना लेते हैं। मैक्रो एक क्या है, कांस्टेंट। मैक्रो के थ्रू हम, मैक्रो के थ्रू बच्चों हम कांस्टेंट डिफाइन कर सकते हैं सी प्रोग्रामिंग में। हैश डिफाइन साइज हंड्रेड, इसका अर्थ यह है कि साइज एक ऐसा आइडेंटिफायर है जिनकी वैल्यू क्या है, हंड्रेड है। वाइड मेन फंक्शन का यूज किया और एक एरे बनाया और उसका उसमें साइज मैक्रो पास कर दिया। एक वेरिएबल आई बनाया, एक एन बनाया और हमें देखिए सम निकालना है तो एक वेरिएबल बच्चों बना लिया सम। ऑल वेल जो डेटा है वो सब इंटीजर टाइप के हैं। आइए स्टूडेंट, सबसे पहले हमें कितना एलिमेंट्स लेना है उसके लिए एक प्रॉम्प्ट देते हैं, enter number of elements. Enter number of elements, scan अब। तो स्टूडेंट पहले हम कितना डेटा ऐड करना चाहते हैं, कितना डेटा हम एरे में लेना चाहते हैं, उसको कंट्रोल करते हैं। यहाँ पर हम मान ले रहे हैं कि इनकी वैल्यू टेन लेंगे। ओके स्टूडेंट, अब स्टूडेंट्स एन एलिमेंट्स लेना है तो हमें क्या करना होगा, अब देखिए यहाँ पर बच्चों जो हमारा एरे डिक्लेयर्ड है उसका नाम है ए, स्टार्टिंग इंडेक्स जीरो है, लास्ट इंडेक्स स्टूडेंट्स होगा 99, क्योंकि साइज कितना है 99 है। Okay students, first A zero, A one, A two, dot dot ninety nine. आइए स्टूडेंट तो एक लूप चलाते हैं। जीरो इंडेक्स से हमारा एरे स्टार्ट होता है, इसलिए जो है लूप जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं और एन की वैल्यू जितना हम लिए हैं स्टूडेंट उससे एक, उससे लेस देन हम क्या करेंगे, एंट्री करेंगे। Enter a value. Okay students, scan percent D M percent A I. तो इस तरह से स्टूडेंट्स हम किसी एरे के पर्टिकुलर इंडेक्स पर लूप के थ्रू इटरेट करते हुए हम अलग-अलग वैल्यू को कीबोर्ड से रीड कर करा करके एरे के सेल्स में स्टोर कर सकते हैं। इसको हम इसको लॉजिकली दिखा रहे हैं students. First value A zero, second A one, third A two, nth value के लिए A N minus one. Okay students, तो यहाँ पर हम इस लूप का यूज करके एक सिंपली वे से हम बच्चों डेटा को वन बाय वन रीड करते जाएँगे और एरे के कंटिगुअस सेल में उसको असाइन करते जाएँगे बच्चों, और उसके साथ साथ उसी के करस्पॉन्डिंगली हम जो है एरे के एलिमेंट्स को सब की वैल्यू जिसकी ओल्ड वैल्यू जीरो हमने बनाया है उसमें हम कंटिगुअस फॉर्म में ऑल ए जीरो से लेकर के थ्रू आउट जो भी हमने एंट्री किया उसके एलिमेंट्स को बच्चों ऐड करते जाएँगे। ओके स्टूडेंट्स, तो इसको देखिए, जैसे हमने यहाँ मान लिया कि यह एरे है तो first index zero, second one, third two, fourth three, dot dot. अगर हम यहाँ एन की वैल्यू फाइव लेंगे तो लास्ट एन यहाँ टेन लेंगे तो लास्ट वाला स्टूडेंट इंडेक्स कितना होगा, लास्ट इंडेक्स नाइन होगा। तो लास्ट इंडेक्स ध्यान से देखिए बच्चों, हमने मान लिया है कि स्टार्टिंग वैल्यू टेन है और लीनियरली हम वैल्यू सिंप्लिसिटी के लिए लिया है स्टूडेंट्स। तो ten, twenty, thirty, forty, dot dot hundred. तो इस तरह से स्टूडेंट हमने कीबोर्ड से वैल्यू को एंट्री किया तो करस्पॉन्डिंग सेल में हमारे वैल्यू क्या होंगे, स्टोर हो जाएंगे मेमोरी में। और इसके बाद स्टूडेंट हम सम की वैल्यू को डिस्प्ले कराते हैं तो जो भी एरे के सेल्स में डेटा होगा मशीन उसको डिस्प्ले कर जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो इसके लिए हमने प्रिंटफ मेथड यूज किया, sum assignment sum equal to percent D sum. Main को क्लोज किया बच्चों। तो इस कोडिंग से हम, इस प्रोग्राम के थ्रू हम किसी एरे में एन एलिमेंट्स को रीड करेंगे कीबोर्ड से और एन एलिमेंट्स को रीड करने के बाद स्टूडेंट्स हम उनका जो है समेशन निकालेंगे और उस समेशन की वैल्यू को बच्चों हम प्रिंटफ मेथड से जो है डिस्प्ले करा देंगे। ठीक है, तो इस तरह से हमारा ये प्रोग्राम जितने एलिमेंट्स हम स्टोर करेंगे उसका सम फाइंड आउट करके मशीन आपके डॉस स्क्रीन पर डिस्प्ले कर जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आपने जो है इस प्रोग्राम से आपने देखा है कि कैसे हम जो है एरे को डिक्लेयर करते हैं, मेथड से प्रिंट कराते हैं, और मेरे ख्याल से आपको समझ में आ जाना चाहिए। अगर नहीं आया तो मुझे राइट करिए। ओके स्टूडेंट, thank you बच्चों, जय हिंद।